यहीं तो मैं चाती थी मम्मी जी अब ड्रामा देखे बस अब आप भी हमारे पिछे आही जाएए यहीं गजब देखे जाएнуть है? यहीं ए quando दो टी आहीं ठाइ़ रोहाा – यहीं तो यहीं तो इजब ड्रात अथैंध इपनी प्रॉब्लम है ना मेरे या रहने से तो ठीक है घर छोड़के ही जा जूए नहीं मानना आपको पत्नी मत मानिये पर कम से कम भेव तो ठीक से कर सकते है ना पर नहीं आप ही बताईए कौन सेगा ऐसा परताफ और कब तक सेगा जब आपको लगे ना कि यहार ऐसा प्यू में तो बुला लीचेगा चलो बताई हो कम से कम तुम्हें इस बात का हिसास तो हुआ कि मुझे तुम्हाई जरूवत मी है और तुम्हाई क्यों जिया है वक्का जा रही हो जाओ लोट के मत आना जो हाँ हाँ ठीक है जा रही हो और लोट कर वापस आउंगी भी नहीं क्या हुआ तुम तो जा रही थी जाओ जब के सारे जी हाँ सब इसमें है लीचे जितना बोला था उससे भी बढ़ा लिख दिया अच्छा है ले तेरे पैसे अब जाँ ठैंक यू ये पोस्टर आजरा सोम्याक की गाहों के हर दिवार पर चिपकानी है ताकि कल सुबह पूरे गाहों वाले एक साथ होकर कहें हरक सिंग की बहु एक किनर है वो गसीरता हुआ हमारे बस्ती में लेका है उसे और उसके बाद चींटी ने बोला हाथ ही जाकर मेरे पीछे पैट जाओ फिर आपकी माँ आपको धूर्णी नहीं पाएगी और फिर हमने पूरा दूदी फिनिश कर दिया पूछे चुहों से पेट भरा उनका की नहीं पर चंटू ज़रा भार ज़र चुपका बोड़ी यह मेरा कमरा है एक चमाट दूँगे ना निकल यहांसे अमीज कहीं का ने जहूंगा क्या करनेगी चमाट मालेगी तू माले दिखा चुची मैं मम्मीजी मैं चिंटू जी आपकी नानिमा है यह इनसे ऐसे बात नहीं करते हैं अभ्याप बाहर जाएंटा ना फिर मैं आपके पास खेलने आती हूं प्लीस तो फिर वो कड़akन क्यों मत नहीं थी प्यार से बोलती है तो मैं चल डाब जाता वो प्यार से ऐसी बोलती है तो उम अभ्याप जाएंटा प्लिज़ बाहर ठीक है मैं जाता हूँ पड़े पर निकला है तेरी छोटी के माई के जाने की जिद कर रही है वो जाकर उसे समझा कि ये वक्त हर्मन से दूर रहने का नहीं उसके करीब रहने का और वो जितना हर्मन के करीब रहेगी उतने ही सुकून और चैन से तू इस घर में रह पाईगी शर्त याद है ना सिर्फ नोटन किया दिये तुम दोरों बेनों को जाकर अपनी बहन से कह दे जो करने आई है सिक है कि वो करे और जल्दी करे जानियों का तुम दोरों के लिए समझे अब खारे खारे मेरा मून दिखते रेगी या कुछ करें की भी तुम दोरों दोरों के दोरों का जो जोड़ा या वा जोटी तुम कहां जा राए दी, वो खर की बहुत याद आ रही है, तो सोचा कि कुछ दिन घर पर राय करा हूँ चा, माईकी की याद तो आए की याद आ रही है तो जाने थे, व्या भी ऐसे हालातों में हुआ है, पक फेरे की रस्म भी नहीं हुए बिचारी की जाने थे जाने जाओगी तुम, यही रहोगी हर्मन जी, आपको कुछ दिखाना है पर आपको प्रॉमिस करना होगा कि इस बारे में अभी आप किसी से कुछ नहीं करेंगे आपको दीख की कसर चलिए अब यही क्या है चलिए माई के जाने के जिद कर लिया, जाकर उसे समझा कि यह वक्त हर्मन से दूर रहने का नहीं, उसके करीब रहने का है और जितना हर्मन के करीब रहेगी उतने ही सुकून और चैन से तू इस घर में रह पाएगी शर्त याद हैना तुम क्यों चाहते हो कि मैं प्रितो से बात नहीं करूँ, क्यों नोख रही हो मुझे? आपके बात करने से क्या होगा? जो होना है वो आज हो जाएगा, और नहीं हुआ तो मैं सौम्या को लेकर कहीं बहुत दूर चला जो दी आपके साथ कहीं नहीं चाहेंगी और इसी बात का ममी जी फायदा भी उठा रहे है यही है मेरे घर में जौम्या, हरक सिंग, प्रितो, सबको सिर्फ अपने मतलब की बात समझ में आती है मेरे बारे में कोई सोचता भी नहीं है घर्मन जी, हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है हमें सब को और भी को यह दिखाना होगा कि हमारा रिष्टा नॉर्मल है तब ही सब नॉर्मल हो पाएगा आप इस बन कमरे में जाहे जितनी मरजी नफरत कर लीजे मुझसे मुझे सब मन्सूर है लेकिन सबके सामने यह नाटक करना होगा चिपका दिये सारे पूरे इलाके के हर एक जगे पर चिपका दिये यह एक बज गया काम आएगा कल सुबा की सूरज के साथ जब यह समाजवाले सुम्या को धक्ते मारके किन्रों की बस्ती में फेकेंगे तब ही मुझे सुकून मिलेगा पर एक बात समझ में नहीं आ रही है रावी का ससुर भी तो ऐसा ही चाहता था न तो फिर आपने उसे पक्का जवाब क्यों नहीं दिया जो अपनी बहु का नहीं हो सकता वो हमारा क्या होगा जरूरत पड़ी तो हमारे से मदद मागने के लिए आ गया हो मैंने हा या ना इसलिए नहीं बुला क्योंकि कल तो मुझे उसकी जरूरत पड़ सकते हैं तो मैं अपनी चौकट पे उसे बुला सकती है और वो आएगा और वो आएगा हर्मन जी आप क्यों बार बार इस कमरे में आ जाते हैं एकी बार सब कुछ खत्म करके आप आप अपनी नहीं सिंदिकी की शुरुबात क्यों नहीं करते हैं जी जरूरत थोड़ी चुका तम हो जाए महुपत किये तुमसे सारी सिंदगी चले पर क्यों उनकुती है आपने लाइट इस ले आफ की ता कि किसी को शाकन हो पर किसी नहीं भी मुझे नहाँ तेमनी तेका अर अपी पर अपी अर आपको मेरे साथ डांस करोगी मेरे साथ डांस करोगी आपको हर टाइम डांस कैसे सूचता है जी जाए मुझे रांस नहीं प्लीज तेरा इश्क है मेरी अबादत दीदार है दिल की राहत तेरा इश्क है मेरी अबादत दीदार है दिल की राहत तेरे सजदें में सर जुकाओं मुझे दे दे इतनी अजासत तु ही मेरा खुदा तु ही मेरी दुआ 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 तु ही मेरा खुदा तु ही मेरी जो भी करने के लिए मना करती हो ना बार बार मेरा दिल वही करना चाहता है आज नो म्यूजिक नो शोर चराव नुम खिड़की से आती भी चांद की रोशनी को देखो उन में अपने चांद को देखोंगा उमारी सांसों और धलकनों की आवास पे ठरकते हमारे कतम बस करीना अब तक नहीं आई है मुझे तो डर कि कोई कोई मुसीबत ना खड़ी कर दे तो कहां गई थी इसे पढ़िये कहां आई है कहां आई है कहां आई है कैसा लिखा है कुछ छूटा तो नहीं न लिखने में अब कुछ छूटा भी हो तो मैं कुछ नहीं कर सकती वो क्या कहते हैं तीर कमान से निकल चुका है अब निशाने पे लग्के ही दम लेगा प्रोबटा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जल्दी से निकाले, एक भी पोस्टर बचना नहीं चाहिए सारे पोस्टर निकल गए ना, हाँ मल्यकदी, हर जगह से पोस्टर खांड दिये रात भर हम पूरे गाउं का चकर लगाएंगे और सुभे, तुम सब लोग वापस यहीं पे आ जाओगे अगर कोई पोस्टर कहीं दिखता है, तो उसको निकाल लेना, एक भी पोस्टर बचना नहीं चाहिए जी मल्यकदी, क्यूंकि सौमया की सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारे उपहता है मैंने उसकी मा निम्मी की जलती हुई चिता के आगे वचन दिया था तुम सौमया की फिकर मत करना, क्योंकि उसके साथ हर्मन है, उसका रक्षक और मा की मुम्ता में मैं कोई कमी नहीं आने लुमी निम्मी चलो, पूरे गाउं का एक चक्र लगाते हैं और देखते हैं, कोई पोस्टर बचा तो नहीं, चलो आओ फटा फटा, चलो जब तुम मेरी बाहों में होती हो, तो मुझे ऐसा लगता है, मानो मैंने अपनी बाहों में पूरी तुनिया समेट रखियो, तुम्हारे साथ, कहीं तू और चाहरे एक अलग तुनिया बसाना जाता हूं, जहां पर सिर्फ हम तो नहोंगे, पर पता नहीं, तुम क्या चाहती है, जानती हो पारिश में फीगने के बाद, मेरी शर्ट से, तुम्हारी खुजबु आती है, रात को पंखा पंख करके सोता हूं, ताकि तुम्हें ठड़ना लगे, जूट बोल रहा हूं, इतना बावला नहीं हो, तुम्हारा बनाया वस्वेटा, कर्मी के मौस्त में, हरी धूप में गले मुलपेटकर खुमता रहा हूं, तुहे मेरा पुदा, तुहे मेरी ग्रॉाँ, और फिर, कुछ नहीं कहूंगा, मैं समझ ही नहीं पारा, कि मैं समझाना क्या चाहता हूँ, इससे पहले कि तुम मुझे यहां से थक के मार के भान निकाल दो, मैं खुछ चला जाता हूँ, कुछ नहीं? मैं से जाने का मैं बिलकुल नहीं है, कुछ नहीं? तुने मुझे को दिये, इल्तिजा धड़ी कनों की है, हम जुदा ना जिये, हम जुदा ना जिये सब समझती हुझे, पर ऐसी कोई दुनिया ही नहीं पनी है, जहां हम दो सथ रह सके जब जब आप इस कमरे से जाते हैं, बिलकरता है हाथ पढ़ाकर आपको रोप यूँ, और जब किसमत में ही साथ रहना नहीं लिका है, तो प्रहाथ थामनी का क्या पाइदा? अज़ अज़ जब चाहँ झापनी का क्या नहीं दूट सब्सक्टाइन